नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर anish Raj, आप लोग का स्वागत है हमारे YouTube channel CivilanishRaj में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 1500 स्क्वायर फुट एरिया में अगर आप घर बनवा रहे हो 2023 में तो मटेरियल के साथ साथ लेबर का कॉस्ट क्या लगने वाला है। दोस्तों पुट्टी से लेके पेंट ए टू जेड जानकारी सिर्फ हमारे वीडियो में ही देखने को मिलेगा, तो लास्ट तक आप लोग वीडियो को जरूर देखिएगा और साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट और मोटिवेट कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू।
2023 2023 में आपका 1500 स्क्वायर फुट एरिया में एक अच्छे घर बनाने के लिए कितना खर्चा पड़ेगा मटेरियल के साथ साथ लेबर का कॉस्ट, ठीक है। फ्रेंड, हम जो भी बताएंगे आपको personal experience as a civil engineer आपको हम कॉस्ट बताएंगे 2023 का, ठीक है। तो घर बनाने में थोड़ा बहुत आपका कॉस्ट ज़्यादा ही लगता है, जब आप बनवाएंगे तो उस टाइम पे आपको पता चलेगा, बट हम जो बता रहे हैं एक एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बता रहे हैं आप लोग को। तो सबसे पहले लेबर का कॉस्ट का बात कर लेंगे। तो लेबर का कॉस्ट india के अंदर में अढ़ाई सौ से लेके तीन सौ रुपया पर स्क्वायर फुट एक एवरेज रेट चल रहा है ऑल ओवर india का, बट अलग-अलग लोकेशन पे थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है ये रेट। तो अगर हम बात कर ले 1500 स्क्वायर फुट एरिया में घर बनाने के लिए अढ़ाई सौ रुपया एक स्क्वायर फुट का, तो यह तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपया आपका लेबर के कॉस्ट के ऊपर पड़ जाएगा, ठीक है। स्ट्रक्चर बनाने का और प्लास्टर करने तक का और छत ढालने तक का। फिनिशिंग का इसमें लेबर रेट ऐड नहीं है, फिनिशिंग का हम अलग-अलग बताएंगे, उसमें हम आपको आगे बताएंगे। तो नंबर्स ऑफ कॉलम का अगर बात कर ले, पिलर जिसको बोलते हैं, तो 18 नंबर ऑफ पिलर और कॉलम लग जाएगा दोस्तों।
अगले पॉइंट में बात कर ले फ्रेंड, तो फाउंडेशन एग्जीक्यूशन है, सॉइल मिट्टी खुदाई फाउंडेशन के लिए कितना पड़ेगा, तो 18 कॉलम्स सबसे पहले हमें खुदाई करना पड़ेगा। तो 4 फुट फाउंडेशन का साइज रखेंगे, लेंथ 4 फुट चौड़ाई रखेंगे, 4 फुट गहराई रखेंगे फाउंडेशन का, एक कॉलम का। तो 18 कॉलम का यह हो जाएगा आपका ग्यारह सौ बावन सी एफ टी हो जाएगा, और सी एफ टी का मतलब क्यूबिक फुट होता है। अगर फ्रेंड बारह रुपया एक सी एफ टी का लेके चले तो ग्यारह सौ बावन सी एफ टी गुने बारह रुपया अगर करेंगे तो यह आपका तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस रुपया आपका फाउंडेशन खुदाई के ऊपर पड़ जाएगा। 18 पिलर यानी 18 कॉलम का, और कॉलम का जो साइज बताए थे 4 फुट बाय 4 फुट बाय 4 फुट। अब बात कर ले कि फाउंडेशन को भरने में कितना खर्चा आने वाला है मिट्टी भराई में, तो 1500 स्क्वायर फुट एरिया में अगर आप फाउंडेशन बनाएंगे तो चारों तरफ आपको मिट्टी भरना पड़ेगा 3 फुट हाइट तक, और बारह रुपये एक सी एफ टी का लगेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपका यह होने वाला है। तो यह दोस्तों चौवन हज़ार आपका फिफ्टी फोर थाउजेंड मिट्टी भराई के ऊपर लग जाएगा फाउंडेशन का, चाहे आप सॉइल से भराइए चाहे मिट्टी से भराइए। अगले पॉइंट में हम बात कर ले तो सेफ्टी टैंक। तो सेफ्टी टैंक हर एक इंसान बनवाता है घर के अंदर, जब कंस्ट्रक्शन करवाता है, घर बनवाता है, तो उसमें आपका पैंतालीस हज़ार रुपया जाने वाला है आरसीसी सेफ्टी टैंक का। ब्रिक्स वर्क का आपका कम लगेगा, तीस हज़ार तक में बन जाएगा एक अच्छा सेफ्टी टैंक, लेकिन आरसीसी का पैंतालीस हज़ार लगेगा। आर्किटेक्ट का कॉस्ट का अगर बात कर ले तो एक स्क्वायर फुट का बारह रुपया लगेगा, तो पंद्रह सौ स्क्वायर फुट का अट्ठारह हज़ार रुपया में एक शानदार घर का नक्शा आपको बना के दे देगा, ठीक है। तो उसमें सारा टाइप का डिजाइन आ जाएगा अठारह हज़ार में आपका कॉलम बीम
और three D design, two D design. अगले पॉइंट में बात कर ले तो ऑल बिल्डिंग मटेरियल, सीमेंट, बालू, गिट्टी, सरिया, पुट्टी, पेंट, ठीक है, ग्रेनाइट, मार्बल, टाइल्स, सभी का रेट अगर बात कर ले, इसमें से अगर सबसे पहला पॉइंट में बात कर ले तो सीमेंट है, तो सीमेंट आपका 660 बैग्स लमसम लग जाएगा। यह क्वांटिटी 10 बैग 15 बैग कम बेसी हो सकता है, लेकिन एक बैग का 450 रुपया लेके चले तो दो लाख संतानवे हज़ार सीमेंट के ऊपर पड़ेगा। एक अच्छे सीमेंट का बात कर रहे हैं, लोकल सीमेंट में आपका कम पड़ सकता है, 20 रुपया वैरी हो सकता है आगे पीछे आपके लोकेशन के अकॉर्डिंग। आप बात कर ले साथ साथ बालू का, तो बालू जो सैंड है 1815 सी एफ टी लगेगा, जिसको क्यूबिक फुट बोलते हैं। और कमेंट कीजिएगा तो हम टेलर्स बता देंगे कितना लगेगा। तो 80 रुपया एक सी एफ टी का लग रहा है हमारे एरिया में, बिहार में। तो यह दोस्तों एक लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ रुपया लग जाएगा आपका। और यह जो सी एफ टी है पर C F T rate vary कर सकता है अलग अलग लोकेशन और अलग अलग मार्केट पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो 10 रुपया का आगे पीछे हो सकता है, 15 रुपया का, तो आप टेंशन नहीं लीजिए। अगर अगले पॉइंट में बात कर ले तो एग्रीगेट है, तो एग्रीगेट आपका उन्नीस सौ पैंसठ क्यूबिक फुट लगेगा, सी एफ टी लगेगा जिसको बोलते हैं, ठीक है, जिसको गिट्टी बोलते हैं, खड़ी बोलते हैं। तो कॉस्ट ऑफ एग्रीगेट का अगर बात कर ले तो गिट्टी का भी रेट आपका 80 से 100 रुपया पड़ रहा है एक सी एफ टी का हमारे एरिया में। आपके एरिया में अलग हो सकता है रेट, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। तो 80 रुपया अगर एक सी एफ टी का तो उन्नीस सौ पैंसठ सी एफ टी का एक लाख संतावन हज़ार दो सौ रुपया पड़ेगा, ठीक है। जहाँ पे पहाड़ है, जहाँ पहाड़ी इलाका है, वहाँ पे गिट्टी का रेट हमेशा सस्ता पड़ता है, और जहाँ नहीं है वहाँ पे ज़्यादा पड़ता है। तो 75, 80, 100, 90 सी एफ टी एक सी एफ टी का पड़ रहा है रेट। अगर टोटल नंबर्स ऑफ ईंट का बात कर ले, ब्रिक्स का बात कर ले, तो 37,500 ब्रिक्स लग जाएगा, जो कि पारा फुट वाल रेलिंग तक के लिए है। 1500 स्क्वायर फुट एरिया में घर बनाएंगे तो 9 इंची का दीवार, ठीक है। आपके क्वांटिटी और आपके डिजाइन के अकॉर्डिंग ये थोड़ा बहुत रेट और नंबर्स ऑफ क्वांटिटी ब्रिक्स का कम बेसी हो सकता है। अगर आप 5 इंची का दीवार देंगे तो कम हो जाएगा, 9 इंची का देंगे तो लमसम इतना पड़ेगा। 10 रुपया ऑल ओवर इंडिया का एक ईंट का कीमत है, तो 37,500 ईंट का यह हो जाएगा 3,75,000 रुपया आपका ईंट के ऊपर पड़ने वाला है दोस्तों। और मार्केट के ऊपर हमेशा यह रेट वैरी करता है। बिहार में 12 रुपया एक ईंट का कीमत है, 13 रुपया, ठीक है। तो हमने 10 रुपया पकड़ा है ऑल ओवर इंडिया का एक एवरेज रेट। अगले पॉइंट में अगर बात कर ले तो टोटल स्टील यानी कि टीएमटी बार का क्वांटिटी 1500 स्क्वायर फुट एरिया में घर बनाने के लिए आपका 5250 केजी लग जाएगा। इसको अगर कुंटल में बात कर ले तो 52 कुंटल लग जाएगा, 52 कुंटल्स। और टन्स का बात कर ले तो 5.2 टन्स लग जाएगा, ठीक है। अगर कॉस्ट का बात कर ले तो मार्केट में एक अच्छे सरिया लेने के लिए अभी के डेट में 2023 में 80 से 85 रुपया पर केजी है, तो 5250 केजी गुने 80 रुपया एक केजी का, तो यह दोस्तों पड़ने वाला है 4,20,000 रुपया पड़ने वाला है। अगर लोकल स्टील लेंगे तो आपका 65 से 70 रुपया में मिल जाएगा एक केजी का, तो कम लगेगा, लेकिन अच्छा स्टील के लिए 4,20,000 रुपया लगेगा, ठीक है।
और आपके जो डिज़ाइन है उसके ऊपर भी क्वांटिटी डिपेंड करता है, तो कम भी हो सकता है, थोड़ा बहुत ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। जो भी डाउट रहे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगले पॉइंट में बात कर ले तो एक अच्छा पेंट का, तो पेंट आपका टोटल 210 लीटर लगने वाला है। एक लीटर का कीमत साढ़े चार सौ रुपया है एक अच्छे पेंट का, तो 210 लीटर्स का यह होने वाला दोस्तों चौरानवे हज़ार पाँच सौ रुपया आपका पेंट के ऊपर जाएगा, ठीक है। यह रे, रेट और क्वांटिटी थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है अलग अलग लोकेशन और आपका डिजाइन के अकॉर्डिंग, तो आप टेंशन नहीं लीजिए। साथ साथ अगर आप पुट्टी पेंट कराएंगे तो इसका भी कॉस्ट पड़ेगा, अगर नहीं कराएंगे तो पेंट से काम चल जाएगा, तो पुट्टी पेंट का रेट और आपका पैसा बच सकता है। तो टोटल दीवार का अगर बात कर ले 1500 स्क्वायर फुट एरिया में घर का 7813 स्क्वायर फुट है लमसम, तो इसको अगर हम 10 रुपया एक स्क्वायर फुट का लेके चले तो यह अठहत्तर हज़ार एक सौ तीस रुपया आपका प्राइमर और पुट्टी के ऊपर पड़ जाएगा। नहीं कराएंगे तो कम हो सकता है, बच सकता है यह रेट, ठीक है। साथ साथ अगर बात कर ले बाथरूम में जो आप टाइल्स लगाएंगे तो उसका कितना कॉस्ट लगने वाला है दोस्तों। तो बाथरूम में अगर आप टाइल्स लगाते हैं तो जानते हैं आपका दीवार पे भी टाइल्स लगाना पड़ता है, स्क्रीटिंग टाइल्स लगाना पड़ता है, फ्लोर टाइल्स लगवाना पड़ता है। तो एक बाथरूम का आपका 150 स्क्वायर फुट में बन जाएगा, लेकिन 1500 स्क्वायर फुट में लोग हमेशा दो बाथरूम बनवाते हैं। तो दो बाथरूम का टाइल्स इंस्टॉलेशन करवाने का, टाइल्स लगवाने का मिस्त्री और लेबर का कॉस्ट आपका पड़ने वाला है दोस्तों पैंतीस रुपया एक स्क्वायर फुट का। तो 150 स्क्वायर फुट एक बाथरूम का, तो दो बाथरूम गुना कर दिए और पैंतीस रुपया से गुना कर दिए तो दस हज़ार पाँच सौ रुपया आपका दो बाथरूम का टाइल्स लगवाने का खर्चा आ जाएगा। दोस्तों अगर अगले पॉइंट में हम बात कर लें तो किचन ग्रेनाइट टाइल्स है। लोग किचन में हमेशा टाइल्स लगवाते हैं, ठीक है। तो एल शेप का अगर किचन बनाएंगे तो वास्तुशास्त्र के अनुसार शुभ माना गया है आपका। तो एल शेप का किचन आप लोग बनाएंगे तो सत्तर स्क्वायर फुट आपका क्वांटिटी लगेगा ग्रेनाइट टाइल्स लगवाने का। तो एक स्क्वायर फुट का लेबर प्लस मिस्त्री का चार्ज एक सौ पंद्रह रुपया पड़ेगा। तो सत्तर स्क्वायर फुट एल शेप का किचन बनवाने में आपका आठ हज़ार पचास रुपया लग जाएगा। और आप जो किचन बनाएंगे उसके अकॉर्डिंग यह थोड़ा बहुत कम बेसी हो सकता है रेट और क्वांटिटी, ठीक है, लेकिन सत्तर स्क्वायर फुट का इतना लमसम लग जाएगा। आप बात कर ले कि फ्लोर टाइल्स अगले पॉइंट में, तो पंद्रह सौ स्क्वायर फुट एरिया में अगर आप फ्लोर टाइल्स लगवाते हैं हर एक रूम में, हर एक बरंडा पे, तो यह लेबर प्लस मटेरियल का कॉस्ट आपका पंचानवे रुपया एक स्क्वायर फुट का पड़ेगा। तो पंद्रह सौ स्क्वायर फुट का यह कॉस्ट पड़ने वाला है दोस्तों। पंद्रह सौ स्क्वायर फुट गुने पंचानवे रुपया, तो यह हो जाएगा आपका एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपया आपका फ्लोर टाइल्स लगवाने में खर्चा पड़ेगा, ठीक है। अगर हम बात कर ले मेन गेट, मेन गेट पे जो लोग ग्रिल लगवाते हैं तो ग्रिल जब लगाएंगे तो आपका कॉस्ट लमसम बढ़ जाएगा थोड़ा बहुत। अगर नहीं लगवाएंगे ग्रिल, लकड़ी के ही चौखट के बाड़ी से काम चलाएंगे तो यह आपका बच सकता है। लेकिन ग्रिल मैक्सिमम लोग लगाते हैं, तो एक ग्रिल बनवाने में आपका 280 केजी लमसम लगेगा। तो एक केजी का सौ रुपया लगेगा बनाने का चार्ज, तो यह आपका अट्ठाईस हज़ार रुपया लमसम मेन गेट स्टील का ग्रिल लगवाने में लग जाएगा। अगर अगले पॉइंट में बात कर ले तो डोर और विंडो है, यानी कि दरवाज़ा और खिड़की लगवाने में आपका कितना खर्चा पड़ेगा। तो सबसे पहले पाँच दरवाजे का अगर बात कर ले तो यह साठ हज़ार रुपया पड़ेगा। एक दरवाज़ा का लगभग बारह से तेरह हज़ार रुपया पड़ता है, ठीक है, फिनिशिंग के साथ में। अगर बात कर ले विंडो का तो आठ खिड़की लमसम लगेगा और आपके डिजाइन के अकॉर्डिंग यह खिड़की का नंबर बढ़ सकता है चौकेट का, गेट का, तो यह आठ खिड़की का चौंसठ हज़ार रुपया लग जाएगा। फ्रेंड, खिड़की और दरवाज़ा को कारपेंटर जो मिस्त्री आएगा, लकड़ी का मिस्त्री, तो वह आपका लगाने का चार्ज लेगा, ठीक है। बनल बनायल मार्केट से तो ले आएंगे लेकिन चार्ज लगेगा, तो अट्ठाईस हज़ार रुपया आपका लग जाएगा चार्ज, ठोकेगा लगाएगा उसमें दरवाज़ा खिड़की। अब बात कर ले इलेक्ट्रिकल वर्क करवाने में घर में कितना लगेगा खर्चा, लेबर के साथ साथ मटेरियल का, टोटल इलेक्ट्रिकल वायरिंग सारे चीज़ इसमें इंक्लूड है। तो आपका 1500 स्क्वायर फुट में एक स्क्वायर फुट का सौ रुपया है तो 1500 स्क्वायर फुट का एक लाख पचास हज़ार रुपया लगेगा। साथ साथ अगर प्लम्बिंग करवाएंगे तो दो बाथरूम, एक किचन और एक आपका टॉयलेट रूम हो गया, तो यह लमसम मटेरियल और प्लस लेबर का चार्ज आपका प्लम्बिंग का पचहत्तर हज़ार रुपया लमसम लग जाएगा। और एक अच्छा प्लम्बिंग कराएंगे तो लाख रुपया तक भी जा सकता है। तो फ्रेंड, अब हम बात कर लेते हैं टोटल कॉस्ट। अभी तक जो बताया मटेरियल उसका कॉस्ट कितना लगेगा, तो आइए हम एक एक करके अब रिवाइज कर लेते हैं, फटाफट देख लेते हैं। सबसे पहले तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपया आपका लेबर के ऊपर पड़ेगा, ठीक है। तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस रुपया आपका फाउंडेशन खुदाई के ऊपर पड़ेगा। चौवन हज़ार रुपया आपका मिट्टी भराई के ऊपर पड़ेगा। अगर बात कर ले पैंतालीस हज़ार रुपया आपका सेफ्टी टैंक बनवाने में लगेगा। अट्ठारह हज़ार रुपया लमसम आपका आर्किटेक्ट कॉस्ट लगेगा, ठीक है, डिजाइन बनवाने में, नक्शा बनवाने में। दो लाख संतावन हज़ार रुपया आपका लग जाएगा। एक लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ रुपया आपका सैंड के ऊपर लगेगा, बालू के ऊपर। एक लाख संतावन हज़ार दो सौ रुपया आपका एग्रीगेट गिट्टी के ऊपर लगेगा। और साथ साथ तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपया आपका ब्रिक के ऊपर पड़ेगा, ईंट के ऊपर पड़ेगा। और चार लाख बीस हज़ार रुपया आपका पड़ जाएगा स्टील के ऊपर, सरिया के ऊपर। चौरानवे हज़ार पाँच सौ रुपया आपका पड़ जाएगा पेंट के ऊपर। और अठहत्तर हज़ार एक सौ तीस रुपया आपका पड़ेगा पुट्टी प्राइमर के ऊपर। दस हज़ार पाँच सौ रुपया बाथरूम में टाइल्स लगाने का पड़ेगा और आठ हज़ार पाँच सौ रुपया किचन में लगाने का पड़ेगा टाइल्स का। एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपया आपका पड़ जाएगा फ्लोर टाइल्स इंस्टॉलेशन करवाने में। अट्ठाईस हज़ार रुपया आपका मेन गेट ग्रिल बनवाने में, साठ हज़ार रुपया आपका दरवाज़ा के ऊपर, चौंसठ हज़ार रुपया आपका खिड़की के ऊपर और अट्ठाईस हज़ार फिर से आपका कारपेंटर लकड़ी मिस्त्री का चार्ज पड़ जाएगा। एक लाख पचास हज़ार आपका वायरिंग के ऊपर पड़ेगा। पचहत्तर हज़ार रुपये आपका प्लम्बिंग के ऊपर पड़ेगा दोस्त। अगर फ्रेंड सभी कॉस्ट को अगर एक साथ जोड़ दिया जाए तो यह आपका पड़ने वाला है छब्बीस लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ चार रुपया और यह कॉस्ट आपका वेरी कर सकता है आपके डिजाइन और मार्केट एबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बात कर ले साथ साथ एक स्क्वायर फुट का लेबर के साथ साथ मेटल का कॉस्ट कितना पड़ने वाला घर बनाने के लिए, तो यह चौदह सौ से लेके दो हज़ार रुपया एक स्क्वायर फुट का पड़ेगा।
तो दोस्तों आशा करते हैं कि यह हमारा वीडियो में दिया गया जानकारी आप लोग को अच्छा लगा हो। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।